हलो फ्रेंड्स आप सब कैसे हो आई होप आप सब ठीक होंगे और आप सभी का मेरे यूटीब चैनल में स्वागत है तो आज का मेरे वीडियो का टॉपिक है ये नरसरी से ले हुए पौधों को कैसे रिपॉट करें तो यहाँ पर ये देखिए मैं इससे कुछ पौधे ली हू आज के इस वीडियो में तो बने रहेगा वीडियो के लास्ट तक तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर यह देखिए जिससे मैं पौधा खरी दी हूँ तो यह बाइक में आया था पौधे बेचने के लिए बाइक वाला नरसरी बोला जाए यह देखिया तो इसी से मैं ली हूँ और बहुत अच्छे अच्छे प्लांट लाया था खैर इसका एक वीडियो तो मैं और डाली चुकी हूँ विंटर के फ्लावर प्लांट की सौपिंग का और यह बहुत ही खुबसूरत खुबसूरत प्लांट लाया थे विंटर के तो इसको मरी गोल्ड का और यह है पीटूनिया रेट कलर का और यह केलडूला और इन्थोस है और यह फिर पीटूनिया इसमें 2 कलर हैं और यह है गुलदाओदी 17 इदिक है वाइट कलर का इसको देख के तो आर बहुँती अच्छा लगता है एप्षेंक में खिले हैं तो नामो निशा प्लावर ही फ्लावर नजर आ रहे हैं तो इन गमलों में मैं आज इन सब को रिपर्ट करूँगी तो उसके लिए देखे मैंने पहले से मिट्टी त्यार करके रख ली है उसके लिए मैंने इसमें गोबर खाद और गार्डन सोयल और मिलाई हूं थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट मिलाई हूं जो मैं गाउं से लाई थी तो ये देखे इत्ते सारे गमले इसमें मैं सब पौधो को लगाऊंगी तो इसके लिए पहले होल को ये देखे ड्रेनेज होल को कवर कर दी ताकि पानी निकलता रहे पानी रुके ना और पानी अगर रुक जा तो फिर प्लांट को ग अब ही मैं मिट्टी आधा धाधा ही डाली हूं क्योंकि जो मैं पौधा खरीदी हूं उसमें भी मिट्टी है तो उसको भी इसमें डालना है देख सकते हैं यह देखिए तो चलिए बुल्दावदी के प्लांट को लगाते हैं पहले यहां पर देखिए इसको मैं कट करके निकाल रही हूँ तो यहां पर इसको देखिए निकाल दिये पॉलिथन को निकाल के अलब कर लेंगे और इसमें मैं लगाई हूँ यह देखिए इसको कवर कर दी हूँ और इसमें मैं लगाऊंगे डेंथस के प्लांट को तो यहां पर यह देखिए पूरे इसमें मैं लगा दी डेंथस और सभी गम्लों में मैं पूरे प्लांट को लगा दी हूँ देखिए कितना अच्छा लग रहा है डेंथास और इसमें मेरीगोल्ड का यह देखिए बहुत अच्छे से कि सब्सक्राइब रहा है और बस इसमें एक बात ध्यान रखना इसमें पानी कम डालना जब इसकी मिट्टी उपरी सता मिट्टी की उपरी सता सूख जाय तभी इसमें पानी डालना नहीं तो फिर आपका प्लांट गल जाएगा वर वाटरिंग की वज़े से यह देखिए यह कितने सुन्दर लग रहा है और विंटर के फ्लावर तो बहुत ही खुपसुरत लगते हैं देखिए और यह सब तो लगा दी मैं अब इसको मैं कहां रखूंगी इसको मैं अगले वीडियो में दिखाऊंगी तो फाइनली मेरा यह सब लग चुका है देखिए अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अर्ड सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में एक कमेंट करके बताईएगा तो लग रहा है ने बहुत ही कुपसूरत देखिए और गेंदा तो और ही बहुत ही कुपसूरत लग रहा है तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक स्टूडियो में बाइबाइब